बिहार के नियोजित शिक्षकों के आस पर फिर गया पानी। क्या बिहार के मुख्यमंत्री अपने घोषणाओं से हटेंगे पीछे, या फिर बिहार के नियोजित शिक्षकों को और करना होगा इंतजार, या तकनीकी कारणों से फंस गया बिहार के नियोजित शिक्षकों के राज्यकर्मी की दर्जा? क्या कुछ चल रहा है बिहार में, या राजनीति के शिकार हो गए बिहार के नियोजित शिक्षक, या इंतजार करते करते फिर नियोजित शिक्षक ही बने रहेंगे बिहार के नियोजित शिक्षक? नमस्कार, मैं हूं आपके साथ सुनील बॉबी और आप इस समय देख रहे हैं अपना खास कार्यक्रम बिहार शिक्षा समाचार, जहां बातें बिहार के शिक्षकों पर आज करेंगे, बिहार के नियोजित शिक्षकों पर करेंगे। बिहार के नियोजित शिक्षक अपनी मांग जहां वेतन बढ़ोतरी को लेकर किए थे, फिर समान काम समान वेतन तक आ गए, आंदोलन सड़क से लेकर सदन और कोर्ट तक कर दिए। हाई कोर्ट में जीत के बाद सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए, लेकिन अंतोगत्वा सुप्रीम कोर्ट में, हाई कोर्ट में जहां जीत हुई तो सुप्रीम कोर्ट में हार हुई हो गई, लेकिन वह हार नहीं माने और फिर से बिहार सरकार से राज्यकर्मी की मांग करने लगे। और मांग इतनी तेज हो गई कि सरकार के कानों तक पहुंच गया और बेचैन कर दिया। हर तरफ से दबाव, और सरकार कई महीने पहले ही नियोजित शिक्षकों से वादा कर चुके बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार कि आप बिल्कुल शांत रहें और बीपीएससी की बहाली हो जाने दीजिए, परीक्षा हो जाने दीजिए, फिर आपको भी तमाम मांगों पर विचार करते हुए आपकी मांगों को पूरी की जाएगी। बिहार के नियोजित शिक्षक जहां 20 वर्षों से संघर्ष करते हुए सब्र कर रहे थे, लेकिन उनका सब्र का हमेशा इम्तिहान लेते जा रहा, लेता गया लोग। हर से मुख्यमंत्री हमेशा इनके सब्र के इंतजार, सब्र को देखते रह गए, फिर भी वह सब्र की बांध टूटा नहीं, इंतजार करते हैं और कर रहे हैं। बीपीएससी की परीक्षा भी हो गई, रिजल्ट भी हो गया और लोग बहाल भी हो गए और आज वह स्कूलों में भी ज्वाइन कर लिए, पदस्थापित हो गए। फिर भी आज भी बिहार के नियोजित शिक्षक शांत हैं कि बिहार के मुख्यमंत्री जो वादा किए हैं वो तोड़ेंगे नहीं। जैसे ही बिहार के नए शिक्षक नियुक्ति की नियुक्ति पत्र दिए जा रहे थे तो वहां भी बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कह दिया कि एक मामूली परीक्षा लेकर बिहार के नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी की दर्जा दे दिया जाएगा। अब क्या था, अलबत्ता बिहार के नियोजित शिक्षक जैसे शांत थे शांत रह गए, हल्का फुल्की हल्की फुल्की अपनी बातों को उठाते रहे, सरकार तक पहुंचाते रहे।
सरकार की ओर से भी अखबारों के माध्यम से, मीडिया के माध्यम से आते रहा कि शिक्षकों को अब मिलेगा, अब मिलेगा, तब मिलेगा, अब मिलेगा, तब मिलेगा। आज कैबिनेट में मुहर लगेगी, कल लगेगी, दस दिन बाद लगेगा, एक महीना बाद रहेगा, इसी तरह से कई बार हुआ और 22 नवंबर को अंतिम तिथि निर्धारित कर दिया कि 22 नवंबर को मुहर लग के रहेगा। हम लोग को भी ये जानकारी सूत्रों के हवाले से मिली कि 22 नवंबर को मुहर लगेगी। अंत में जब बिहार कैबिनेट की बैठक हुई तो बिहार के नियोजित शिक्षकों का आस निराश में बदल गया, आशा निराशा में बदल गया, सब्र की बांध टूटने लगी। फिर भी बिहार के नियोजित शिक्षक अब तक शांत हैं इस विश्वास पर कि मुख्यमंत्री का वादा नहीं टूटेगा। लेकिन बता दें कि क्यों नहीं लगा, कब लगेगा, आखिर क्या अड़चने आ गई, तमाम चीजों पर हम आपको हम चर्चा करेंगे, आपको आपसे बात करेंगे। और आप भी कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि हमारी तर्क सही है या ऐसी उलुल जुलुल है। लेकिन उससे पहले है कि अगर अब तक यहां तक आपने वीडियो देख लिया है, हमारी बातों पर आपको विश्वास होता है, हमारी खबरें अच्छी लगती है, हमसे आप जुड़े रहना चाहते हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि हमारी सदस्यता शक्ति अगर बढ़ती है तो शक्ति बढ़ती है और सरकार तक आपकी बातें पहुंचाने में हम सक्षम होते हैं। तो इस नाते भी आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और आप बधाई के पात्र हैं कि अब तक आपने हमें यहाँ तक पहुंचाने का भी काम किया है। यह नियोजित शिक्षकों का काफ़ी बहुत बड़ा हाथ है। तो चलिए हम बात कर लेते हैं कि आखिर 22 नवंबर को कैबिनेट में नियोजित शिक्षकों के राज्यकर्मी की दर्जा पर मुहर क्यों नहीं लगा। सबसे पहली बात तो यह है कि आपके आज लगे, कल लगे या अगली मंगलवार को लगे, लेकिन कैबिनेट में बिहार के नियोजित शिक्षकों के राज्यकर्मी की दर्जा के मांग पर मुहर लगेगा, यानी राज्यकर्मी बनेंगे, परीक्षा सक्षमता परीक्षा भी होगी, तमाम चीजों का लाभ मिलेगा। लेकिन संजोग नहीं जुट पा रहा है। आप कहिएगा कि ये कहावत वाली आप बात कर रहे हैं, लेकिन बात सही है, संजोग नहीं जुट पा रहा है। जैसे दशहरा, दीपावली, छठ के बीच कैबिनेट की बैठक नहीं हो पाई छुट्टियों के कारण, पर्व त्योहारों के कारण। और जब हुई 22 नवंबर को तो इतने प्रस्ताव पड़े हुए शायद थे कैबिनेट में कि उसमें भी चुन कर रखा गया। आपको जैसा मालूम है कि विभिन्न विभागों से प्रस्ताव कैबिनेट में भेजा जाता है, तो आपका एक शिक्षा विभाग ही नहीं, कई विभाग हैं और सभी विभाग से कुछ न कुछ प्रस्ताव पारित करने के लिए जाता ही रहता है। तो शिक्षा विभाग जो है राज नियोजित शिक्षकों के राज्यकर्मी की दर्जा देने को लेकर प्रस्ताव तमाम अड़चने समस्याएं दूर कर कर वित्त विभाग से सहमति लेकर, तमाम चीजों से सहमति लेकर वित्त विभाग में भेज दिया। वित्त विभाग में जब फाइलें प्रस्ताव जाती है, फाइलें जाती है, तो आप पर्सनली मुख्यमंत्री के पास जाता है और उनको वह देखते हैं और अपनी सहमति देते हैं। अगर सहमति हाँ में जाती है तो पुनः कैबिनेट में वह प्रस्ताव चले आते हैं, फाइल चले आते हैं और वहाँ पर सहमति लेकर प्रस्ताव पर मुहर लगाई जाती है। तो अब तो वित्त विभाग के और तमाम चीज़ों से शिक्षा विभाग जो है वह फाइल कैबिनेट तक भेज दिया गया है। यह यहाँ तक कंफर्म है, यहाँ पर कोई चुकी परंतु वाली बातें नहीं है। अब अटकी हुई, चाहे मुख्यमंत्री के पास वह फाइल अटकी हो या फिर, और ऐसा कहा जा रहा है, माना जा रहा है, जहां तक हमारे विशेषज्ञों से बात हुई है कि मुख्यमंत्री खुद इसका ऐलान किए हैं, तो उनके पास यह फाइल नहीं अटक सकती है। और वहां अगर फाइल लटकी हुई है तो हो सकता है कि नियोजित शिक्षकों को कुछ और बड़ा मिलने वाला है। जैसा कि बिहार के नियोजित शिक्षक दो चीज़ों पर अपना विचार दिए थे। पहला, बिना किसी शर्त का हमें राजकर्मी का दर्जा दिया, एक लाख से ज़्यादा लोगों ने अपना सुझाव दिया था। दूसरा कि विशिष्ट शिक्षक का जो नाम है यह नहीं रखा जाए। तो दो चीज़ों पर खास विचार हुआ है, चल भी रहा है, तो हो सकता है इस पर कुछ खास संशोधन हो, इसके कारण मुख्यमंत्री के पास फाइल अटकी हो, लेकिन रोकने के विचार से नहीं, न देने के विचार से नहीं। और कैबिनेट तक अगर पहुंची है तो प्रस्तावों को ज़्यादा होने के कारण भी उसमें ये इसमें बैठक में शामिल नहीं किया गया। आपको बता दें, थोड़ा सा राजनीतिक बातें कर लेते हैं कि बिहार को विशेष राज्य के दर्जा देने का भी प्रस्ताव था और उसको पारित किया गया, मुहर लगाई गई। तो एक राजनीतिक बड़ी खबर थी, सुर्खियां था मीडियो, मीडिया के लिए। तो कोई भी नेता, कोई भी सत्ताधारी एक साथ कई चीजों पर सुर्खियां नहीं लेगा, तो धीरे धीरे करके तो हो सकता है कि यह सुर्खियां बने। और नियोजित शिक्षक चार लाख हैं और एक नियोजित शिक्षक पर पांच परिवार, और मान लीजिए कि एक नियोजित शिक्षक के साथ में चार और लोग हैं, तो चार एक पांच। अगर चार लाख में पांच से गुना या चार में गुना करते हैं तो कितनी संख्या हो जाएगा? चार लाख नियोजित शिक्षक नहीं, चार लाख परिवार कहिए। तो यह सरकार के लिए, सत्ताधारी पक्ष के लिए एक बहुत बड़ी खबर, बहुत बड़ी सुर्खियां हो सकती है, बहुत बड़ी पब्लिसिटी हो सकती है। तो इसको एक विशेष रूप में रखा जाएगा। जब यह पास किया जाएगा, जिस दिन मुहर लगेगा, तो और इसके साथ जितने भी दस बीस प्रस्ताव पारित होंगे, मुहर लगेंगे, वह छोटे-छोटे होंगे, जो मीडिया की हेडलाइन बनने वाले नहीं होंगे। केवल नियोजित शिक्षकों के राजकर्मी की दर्जा हेडलाइन बनेगा। मान लीजिए कि अखबार में छपे नियोजित शिक्षक हो गए बिहार के राज्यकर्मी, तो यह सरकार के लिए बहुत बड़ी सुर्खी होगी, पब्लिसिटी होगी। तो इस कारण से भी आपके प्रस्ताव को इस बैठक से दरकिनार किया गया है। सब कोई चाहता है कि अगर हम कुछ कर रहे हैं तो मेरा नाम हो। तो बिहार दर्जा देने का जो प्रस्ताव हुआ, यह भी एक सरकार के लिए बहुत बड़ी चीज़ है। सरकार पब्लिक तक यह बात पहुंचाना चाहती है, तो एक साथ कई सुर्खियों में फेरबदल हो जाता। तो सरकार चाहेगी कि हमेशा सुर्खी में रहें, हमें पब्लिसिटी मिले, पब्लिक तक हमारी बातें पहुंचे, पब्लिक तक हमारी काम पहुंचे, हमने जो दिया है वह सरकार की जो चीज सरकार के द्वारा जो दिया गया है पब्लिक तक पहुंचे, पब्लिक जाने, लोग जाने। तो निश्चित तौर पर जब भी लगेगा यह नियोजित शिक्षकों का एक खास रहेगा। उसके बाद कई प्रस्ताव होंगे जो छोटे-छोटे होंगे, मामूली होंगे। तो आप मिस, आप बिल्कुल निराश नहीं हो, आस पर कभी पानी नहीं पिघलेगा। कहा भी गया है कि सब्र का फल जो होता है मीठा होता है। आज तो मान सकते हैं भाई कि सब्र का फल जहर होता है, आज स्थिति ये बन गई, लेकिन नहीं, जो पूर्व में हमारे पूर्वजों ने पूर्वजों ने जो उदाहरण दिए हैं वह आज तक किसी भी क्षेत्र में निरर्थक नहीं हुआ है। पूर्वजों ने कहा है कि सब्र का फल मीठा होता है तो मीठा ही होता है, जहर नहीं होता है। यह बिल्कुल ध्यान रखें, क्योंकि 20 वर्ष से आप संघर्ष करते आ रहे हैं और सब्र करते आ रहे हैं, आपके सब्र का इम्तिहान लिया जा रहा है। धैर्य खोना नहीं है, धैर्य बनाए रखना है। आपके धैर्य का इम्तिहान लिया जा रहा है, इम्तिहान तोड़ना नहीं। हाँ, यह जरूर है कि अपनी मांगों को भी सरकार तक रखने की जरूरत पड़ती रहती है। जब भी सरकार सोने की स्थिति में हो तो अपनी बात वहां तक पहुंचानी चाहिए। हालांकि आज की स्थिति में कुछ करने की खास जरूरत नहीं है। निश्चित तौर पर जब मुख्यमंत्री खुले मन से कई बार बोल चुके हैं, झंडोत्तोलन के समय 15 अगस्त को भी मुख्यमंत्री ने गांधी मैदान से ऐलान किया, कई बार मीडिया में बोले, शिक्षक नियुक्ति पत्र बांटते वक्त बोले, तो इतनी बार आपको दि-, दिवा स्वप्न दिखाने का कार्य मुख्यमंत्री नहीं करेंगे। निश्चित तौर पर आपके मांगों पर, मांगों के प्रस्ताव पर मुहर लगेगी, यह बिल्कुल हम पर अगर विश्वास करते हैं तो निश्चित तौर पर लगेगी, बाकी सरकार पर है। उम्मीद ही नहीं, पूर्ण विश्वास है कि राज्यकर्मी बनना तय है। कैसा लगा वीडियो, इस पर आपका क्या विचार है, जो भी वीडियो को देखिए तो अपना विचार कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिए और सभी ग्रुपों में, सभी व्हाट्सएप ग्रुपों में वीडियो को शेयर कीजिए कि सभी नियोजित शिक्षकों तक यह वीडियो पहुंचे। यह आपकी जिम्मेवारी। हम अपनी जिम्मेवारी से हट गए कि हमने अपनी पूरी बात को बता दिया है, रख दिया है। अब आपकी जिम्मेवारी है कि तमाम नियोजित शिक्षकों तक आप वीडियो पहुंचाएं, शेयर कीजिए। वीडियो डाउनलोड कर कर नहीं बल्कि लिंक भेजकर शेयर कीजिए ताकि नियोजित शिक्षक देखें, कमेंट करें, क्योंकि आप वीडियो डाउनलोड करते हैं तो उसमें कमेंट नहीं हो सकता है और कमेंट आप जो कीजिएगा यह संग्रहित रहता है, सरकार तक आपकी बातें पहुंचती है। उम्मीद है नहीं, पूर्ण विश्वास है कि आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।